दुनिया के सबसे अमीर सक्स एलन मस्क द्वारा ट्विटर की खरीद लगाता चर्चा कवी से बनी हुई है एलन मस्क ने हाल ही में माइक्रो ब्लॉगिंग साइट ट्विटर को 44 अरफ डॉलर में खरीद लिया है इस डील को अंतीम रूप देने की प्रक्रिया पर काम चल रहा है अगर किसी कारण से एलन मस्क ट्विटर डील पूरी नहीं कर पाते हैं तो अधार पुनावाला के इन्वेस्टमेंट एडवाईस को मान सकते हैं आपको बता दें कि कोरोनावाईरस वैक्सीन कोमी सील बिलाने वाली कमपनी सिरम इन्शिट ऑफ इंडिया के सीईओ और मालिक अधार पुनावाला ने एलन मस्क को एक सला दी है पुनावाला ने मस्क को नए इन्वेस्टमेंट के बारे में ट्वीट करके सला दी पुनावाला ने लिखा एलन मस्क अगर आप ट्वीटर को खरीतने का काम पूरा नहीं कर पाएं तो उस पूजी का कुछ हिस्सा इंडिया में निवेश कर सकते हैं आप यहां टेसला कार्स की एक बड़ी और हाई क्वालिटी फैक्टरी लगा सकते हैं मैं आपको भरोसा दिला सकता हूँ कि यह आपका अब तक का सबसे बढ़िया इंवेश्टमेंट होगा इंडिया में टेसला की कार बनाने को लेकर सरकार और एलन मस्क में सहमती नहीं बन पाई है भारत में इलेक्ट्रिक कारों का मार्केट बढ़ने के बावजूद एलन मस्क अभी तक इंडिया में अपनी टेसला कार लॉंच नहीं कर पाये हैं एलन मस्क भारत में टेसला की फैक्टरी लगाने से पहले, सरकार से बनी बनाई कारों को इंडिया लाने के लिए आयात कर भी छूट चाहते हैं और उन्हें यहां मार्केट में टेस्ट करना चाहते हैं लेकिन सरकार अलग अलग बन्चों से साफ कट चुकी है कि अगर टेसला को इंडिया में कार बेचनी है तो उसे यहां फैक्टरी लगानी होगी और वो इसके लिए सरकार की पी लाई स्कीम का लाब उठा सकती है if the young young must is ready to manufacture a tax line India there is no problem we have got the all competency the vendors are available we have got all type of technology and because of that he can reduce the cost but our request to him is that you come to India start manufacturing here India is a huge market the export availability everything that ports are available they can make their export from India and he is welcome he is welcome in India we don't have any problem but suppose you want to manufacture in China अगर एलन मस्क मान लेते हैं तो टेसला की भारत में एंट्री होगी और विदेश में इलेक्ट्रिक गवानों की मार्केट में नया भूम आ जाएगा